एक समय की बात है, एक जंगल में एक कौआ रहता था। वह बड़ा ही खुश और मस्ती में रहता था, पर एक बार उसे जंगल में एक बहुत ही सुंदर पक्षी दिखाई दिया। वह तुरंत उस पक्षी के पास गया और उस पक्षी का रंग सफ़ेद था। कौवे ने इस पक्षी से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने हंसकर कहा, हंस। इस पर कौआ बड़ा खुश हुआ और खुश होकर कहा, यार, तुम तो बहुत सुंदर हो और तुम्हारा रंग भी बहुत सफ़ेद है। तुम्हें तो ज़िंदगी जीने में बड़ा मज़ा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझसे ज़्यादा भी कोई और सुंदर है। अब कौआ हैरान हो गया और कहा, वो कौन है जो तुमसे भी ज़्यादा सुंदर है? हंस ने कहा, तोता। अब कौआ वहाँ से उड़कर तुरंत तोते के पास जा पहुँचा और कौआ उसको देखकर हैरान हो गया, क्योंकि तोते का गले का रंग लाल और तोता पूरा हरे रंग का था। कौवे ने उससे कहा, यार, तुम तो बड़े खुश रहते होगे, तुम तो इतने शानदार जो दिखते हो। इस पर तोता मायूस हो गया और कहा, नहीं, मुझसे भी शानदार और सुंदर तो मोर है। अब कौआ वहाँ से उड़कर मोर को ढूँढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा, लेकिन मोर उसे नहीं मिला। लेकिन कुछ दिनों बाद उसे पता चला कि मोर शहर के चिड़ियाघर में है। अब कौआ चिड़ियाघर पहुँचा और उसने मोर को देखा कि वह एक बड़े से पिंजड़े में बंद है और बहुत से लोग उसके साथ फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। यह देखकर कौवे को थोड़ी जलन हुई। कौवे ने मोर के पास जाकर कहा, यार, तुम्हारी ज़िंदगी में तो मज़े ही मज़े हैं। इस पर मोर उदास हो गया और कहा, किस बात के मज़े ही मज़े? भले ही मैं दिखने में शानदार और सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी इस बंद पिंजड़े में ही गुजरने वाली है। अब मोर थोड़ा बुझे हुए स्वर में कौवे से कहता है, यार, तुम तो बहुत ही किस्मत वाले हो, जो खुले आसमान में जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हो और अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जी सकते हो। तो दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना कि ज़िंदगी में कभी भी अपनी तुलना किसी से मत करना, वरना एक दिन ज़रूर ऐसा होगा कि तुलना करके उसके जैसा तो कर नहीं पाओगे और फिर तुम्हारे पास भी वक्त नहीं होगा खुद का कुछ कर पाने के लिए।